हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज है 1 जुलाई और 1 जुलाई 2024 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में आज हम लोग बात करेंगे। इस वीडियो को पसंद आने पर लाइक कीजिएगा और शेयर जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए आए हो तो आप वीडियो को देखते हुए सब्सक्राइब भी कर सकते हो, जिससे आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए शुरुआत में सबसे पहले हम लोग रिवीजन करेंगे कल के करंट अफेयर का एक मिनट में, फिर आज की करंट अफेयर की तरफ बढ़ेंगे। कल हम लोगों ने पढ़ा था राष्ट्रीय बीमा जागरूकता दिवस 28 जून को मनाया गया। Mazagon dock ship builder ship builders limited जो है नवरत्न का दर्जा प्राप्त कर ली है और ये ऐसा करने वाली 18वीं कंपनी बन गई है। उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने मंदिरों का संग्रहालय बनाने के लिए टाटा सन्स के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। ये म्यूजियम बनाया जाएगा अयोध्या में। आप अमेरिका, जापान और दक्षिण कोरिया के बीच में एक पक्षीय अभ्यास शुरू हुआ है, फ्रीडम एज, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। और अभी संजना ठाकुर ने ऐश्वर्या राय पर एक लघु कथा लिखी है अपनी, और उसके लिए इन्होंने कॉमनवेल्थ पुरस्कार जीता। अभी हाल ही में दिग्गज क्रिकेटर कपिल देव को professional golf tour of India का अध्यक्ष बनाया गया है। आईसीसी की नवीनतम टी ट्वेंटी रैंकिंग में ट्रेविस हेड ये टॉप पर हैं। इसके अलावा अभी rpf के महानिदेशक मनोज यादव को कानूनी जानकारी प्रदान करने के लिए संज्ञान ऐप लॉन्च करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है, इन्होंने लॉन्च किया है इसे। केंद्रीय सिविल सेवा निगम उन्नीस सौ बहत्तर में संशोधन के तहत सरोगेसी का विकल्प चुनने वाली कमीशनिंग माताओं को छह महीनों तक का मैटरनिटी लीव दी जाएगी। पेरिस ओलंपिक में ड्रेसेस में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे अनुष अग्रवाल। ये टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चन थे लास्ट दिन से। अच्छा, एक और जरूरी बात, वीकली करंट अफेयर आप लोग को दी जाती है तो आप उसको देखते ही नहीं हो। वीकली करंट अफेयर कल भी हुई थी, लाइव क्लास हुई थी, तो आपको लाइव वाले सेक्शन में मिल जाएगी। एवरी संडे वीकली का रिवीजन कराया जाता है, तो आप लोग रिवीजन जरूर कर लिया करो। और इसकी क्विज, पीडीएफ वगैरह सब आपको MJT ऐप पर तो मिलती ही है, तो आप वहां से प्राप्त कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। शुरू करते हैं आज का पहला question. ICC T twenty world cup 2024 किसने जीता? तो दोस्तों इसको जीत लिया है भारत ने। भारत दूसरी बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता है। जब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की शुरुआत हुई थी तो हम लोग पहले विजेता थे उसके। पहली बार 2007 में ही हम लोगों ने जीता था, 2007 में ही इसकी शुरुआत हुई थी, पहला संस्करण हम ही लोगों ने जीता था। और अब लेकिन उसके बाद बीच में सूखा पड़ा 17 सालों का, अब जाकर के 2024 में दूसरा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भारत के नाम हुआ। भारत ने फाइनल में साउथ अफ्रीका को हराया, सात रनों से हराया है साउथ अफ्रीका को ICC T twenty world cup में। अब इसके बारे में पूरा डिटेल हम लोग जानेंगे, जहां जहां से क्वेश्चंस बन सकते हैं। हालांकि इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद खुशियों के साथ कुछ गम के भी पल रहे। तीन लीजेंड खिलाड़ियों ने संन्यास की घोषणा की है, उन पर हम लोग अलग से बात करेंगे। हालांकि कल मैंने दो पर तो आपको वीडियो दी थी। रविंद्र जडेजा भी संन्यास की घोषणा कर चुके हैं, जबकि रोहित शर्मा और विराट कोहली ने सबसे पहले संन्यास की घोषणा की थी। तो ये तीन लीजेंड खिलाड़ी अब आपको नहीं देखने को मिलेंगे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल फॉर्मेट में।
तो फिलहाल इन तीनों के बारे में हम लोग कभी और चर्चा करेंगे। आज टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बारे में बात कर लेते हैं। इसका आयोजन दोस्तों एक जून से उनतीस जून के बीच में अमेरिका और वेस्ट इंडीज में हुआ। बारबाडोस में फाइनल खेला गया था। नौवां इस बार का संस्करण था, ठीक है ना। फाइनल मैच भी आपसे पूछा जा सकता है, बारबाडोस में खेला गया था वेस्ट इंडीज में, ठीक है। विजेता भारत रहा, कप्तान रोहित शर्मा रहे। रोहित शर्मा की कप्तानी में एक आईसीसी की ट्रॉफी आ गई है। उप विजेता दक्षिण अफ्रीका रहा, इसके कप्तान एडन मार्करम रहे, इसके भी कप्तान पूछे जा सकते हैं। Man of the tournament Jasprit Bumrah को चुना गया। इन्होंने पूरे टूर्नामेंट में पंद्रह विकेट लिए, लेकिन इन्होंने जो छाप छोड़ी है ना वो अद्भुत है। इन्होंने बहुत सारे ऐसे मैच, फंसे हुए मैच निकाले हैं भारत के लिए। फाइनल मैच भी man of the match Virat Kohli को मिला है, छिहत्तर रन इन्होंने बनाए फाइनल मैच में। इसलिए ब्रांड एम्बेसडर इस आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप को प्रमोट करने के लिए Yuvraj Singh, Chris Gayle, Usain Bolt और शाहिद अफरीदी को चुना गया था, ठीक है। तो याद रखना, भारत धोनी की कप्तानी में 2007 में अपना पहला टी ट्वेंटी विश्व कप जीता था। अभी रोहित शर्मा की कप्तानी में दूसरी बार टी ट्वेंटी विश्व कप जीता है। भारत टोटल चार बार आईसीसी का ये टूर्नामेंट जीत चुका है, चार बार वर्ल्ड कप जीत चुका है, जिसमें दो ओडीआई के वर्ल्ड कप शामिल है और दो टी ट्वेंटी के वर्ल्ड कप शामिल है। ओडीआई वाला उन्नीस सौ तिरासी में कपिल देव की कप्तानी में जीता गया था, 2011 में धोनी की कप्तानी में, और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो है ये 2007 में, जैसा कि मैंने आपको बताया, धोनी कप्तानी में, और 2024 में रोहित शर्मा की कप्तानी में, ठीक है। तो ये चार आईसीसी की ट्रॉफी याद रखना। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन बहुत ही ध्यान से आपको देखना है, क्योंकि इसमें बहुत सारे लोगों को हो सकता है क्वेश्चन समझ में ना आए, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। हाल ही में आरबीआई ने कब तक के लिए सार्क करेंसी स्वैप फ्रेमवर्क की घोषणा की है? तो अभी आरबीआई ने, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने सार्क देशों के लिए, सार्क तो आप जानते हो जिसे हिंदी में दक्षेस कहा जाता है, दक्षेस के सदस्य देशों के लिए अभी करेंसी स्वैपिंग फ्रेमवर्क की व्यवस्था की घोषणा की है और ये योजना 2024 से 2027 तक चलने वाली है। सार्क मतलब South Asian Association of Regional Cooperation. तो ये सार्क देश जो हैं ये करेंसी स्वैपिंग का लाभ उठा सकेंगे आरबीआई के थ्रू। आरबीआई ने 2024 से 27 के लिए ये फ्रेमवर्क लॉन्च किया है। अब ये करेंसी स्वैपिंग है क्या, इसको समझिए। करेंसी स्वैपिंग, स्वैप मतलब क्या होता है, बदलना। तो करेंसी बदलने का ये काम आरबीआई जो है ये ऑप्शन दे रहा है सार्क देशों के लिए। सार्क जो South Asian Association of Regional Cooperation है, ये देश भारत के आसपास के जो देश हैं मुख्यतः, तो इन देशों के लिए ये शुरू किया गया है कि भाई आप लोग जो है अगर कोई डील करना हो, कोई शॉपिंग करनी हो, तो आप आईएनआर का यूज कर सकते हो। आईएनआर बोले तो इंडियन रूपी का यूज कर सकते हो। अमूमन यूएस डॉलर में, यूरो में, इन सब में ट्रांजेक्शन्स होते हैं, और आप जानते हो कि विदेश में जब भी ट्रांजेक्शन करना होता है मैक्सिमम जो करेंसी यूज होती है वो होती है यूएस डॉलर, ठीक है ना, क्योंकि लोगों को भरोसा इस पर रहता है कि भाई यूएस डॉलर है तो यूएस डॉलर कभी डूबेगा नहीं, ये करेंसी में अगर हम लोग कभी डील करेंगे तो। इसीलिए लोग विदेशी मुद्रा भंडारण में यूएस डॉलर रखते हैं। लेकिन यहाँ भारत ने एक नया प्लान लाया हुआ है। भारत ने कहा कि अब आप रुपये में भी पेमेंट कर सकते हैं, आप रुपये में स्वैपिंग करा सकते हैं, अपनी करेंसी को चेंज कराकर अपने पास स्टोर भी रख सकते हैं। तो इसके लिए भारत भारी भरकम अपना स्टोरेज भी बनाकर रखा है, 250 अरब रुपी, ठीक है ना। तो ये स्वैपिंग विंडो शुरू की गई है। अच्छा, ये तो सार्क देशों के लिए शुरू किया गया है, तो क्या भारत बाकी की करेंसी चेंज करना बंद कर देगा? नहीं, भारत यूएस डॉलर और यूरो का स्वैपिंग विंडो अलग से जारी रखेगा। इसके लिए भी भारत ने 2 अरब यूएस डॉलर का कुल धन संग्रह रखा हुआ है, ठीक है। तो यूरो और यूएस डॉलर भी होगी, लेकिन यहाँ पर जैसे प्रमोट किया जाएगा आईएनआर को, क्योंकि भारत रसिया यूक्रेन युद्ध से सीख लेकर के ऐसा चाह रहा है कि आगे आने वाले टाइम पर ऐसा कुछ ना हो कि अमेरिका जैसा देश भारत पर दबाव बनाए कि हम तो तुम्हें स्विफ्ट सैंक्शन लगवा देंगे और उसके बाद आप डॉलर में कहीं पर व्यापार नहीं कर पाओगे, बिल्कुल एक बंद कमरे की तरह हो जाओगे, कहीं से व्यापार नहीं होगा, सब जगह से बंद हो जाएगा। तो ऐसे में इंडिया ने कहा ठीक है, इंडिया ही नहीं बल्कि आप देखो रसिया हो, चाइना हो, अब सऊदी अरब भी ऐसे आ रहा है, तो मतलब दुनिया भर के बहुत सारे देश ऐसे सीख लेकर के अपनी अपनी करेंसी को भी अपने आसपास के पड़ोसी देशों से बातचीत ही करके कि चलो हमारी करेंसी में आप व्यापार करो, इस पर भी फोकस कर रहे हैं। अब केवल यूएस डॉलर पर मोनोपोली नहीं चल रही है। फिलहाल ये तो ये बात थी आरबीआई के द्वारा ये शुरू किया गया। आरबीआई के बारे में बताने की कुछ जरूरत है नहीं, भारत का सेंट्रल बैंक है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, और यही केंद्रीय बैंक है, करेंसी यही छापती है, और भारत में मॉनेटरी पॉलिसी रेट्स जो होंगे वो क्या होंगे ये भी यही डिसाइड करती है। आगे, हाल ही में जारी आईएमएफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तैयारी सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा एआई की रेडीनेस इंडेक्स जारी की गई और इसमें भारत को स्थान मिला बहत्तरवां। भारत आईएमएफ की इस रिपोर्ट में बहत्तरवें स्थान पर है। टोटल 174 कंट्रीज पर आईएमएफ ने ये रिपोर्ट जारी की है। इसमें एआई को लेकर के, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर के कौन से देश कितनी ज़्यादा तैयार हैं, कितने ज़्यादा रेडी हैं अपने यहाँ अपने वैसे इक्विपमेंट बिल्ड कर रहे हैं, या फिर एआई से उनकी सिक्योरिटी कहीं ना ब्रीच हो जाए, इसको लेकर के क्या तैयारी कर रहे हैं, इन सब पर ये रिपोर्ट तैयारी की, तैयार की गई है। सिंगापुर इसमें अव्वल दर्जे पर है, पहले पर है, डेनमार्क दूसरे पर, तीसरे पर अमेरिका है। भारत की रैंक बहत्तरवीं है, इसको 0.49 रेटिंग मिली है। भारत के पड़ोसी देशों की कुछ बात करें तो बांग्लादेश एक सौ तेरहवें पर, श्रीलंका बानवे पर, चीन इकतीसवें स्थान पर है, ठीक है। हालांकि बहुत सारे लोगों का ये भी मानना होता है कि चीन जो है ये एआई में काफ़ी ज़्यादा आगे है, लेकिन रिपोर्ट्स में काफ़ी कम इसको शो किया जाता है।
तो फिलहाल ये कुछ और इंडेक्स रहे जो पिछले दिनों में आए हैं, हम लोग रिवीजन करेंगे। देखो साथियों, आप कोई सा भी एग्जाम की तैयारी अगर कर रहे हो तो आप जो है डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन देखने को पाओगे। तो आप डायरेक्टली क्वेश्चन देखने के लिए ये जो रिवीजन कराया जाता है इसको लेकर के चला करो, इसको मत स्किप किया करो। अभी वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक आया था, इसमें भारत तिरसठवें पर था। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में एक सौ छिहत्तरवें पर भारत रहा। वैश्विक शांति सूचकांक में एक सौ सोलहवें पर, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में एक सौ उनतीसवें पर, यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक में उनतालीसवें पर, एम्बर की सौर ऊर्जा उत्पादन रिपोर्ट में तीसरे पर, प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में एक सौ उनसठवें पर, सबसे सस्ते पासपोर्ट में दूसरे नंबर पर और साइबर क्राइम इंडेक्स में दसवें नंबर पर। अभी रिसेंटली ही मैंने इंडेक्स और रैंकिंग की आपको वीडियो दी हुई है जिसमें लास्ट सिक्स मंथ का अच्छे से तैयार कराया गया है। तो आपने अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो उसको जरूर देखिएगा। अगला टॉपिक होगा आपका आयोजन और सम्मेलन। अगला, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री माझी लड़की बहन योजना शुरू की? तो दोस्तों इसको शुरू किया है महाराष्ट्र सरकार ने। महाराष्ट्र में भी अब चुनाव आने वाले हैं तो भाई फ्री बीज तो देने ही पड़ेंगे इनको। तो यहाँ पर देखो महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने एक महिलाओं के लिए एक स्कीम शुरू की है, 21 से 60 वर्ष की जो सभी महिलाएं हैं उन सभी के लिए कि पंद्रह पंद्रह सौ रुपये हर महीने उनको दिए जाएंगे, मासिक वित्तीय सहायता। ये जुलाई 2024 से लागू भी हो जाएगा, यानी कि छियालीस हजार करोड़ रुपए का खर्च भी इस पर आ जाएगा। ये मध्य प्रदेश की लाडली बहना योजना से प्रेरित है और पंद्रह सौ रुपये प्रति माह ये 21 से 60 वर्ष की सभी उम्र की महिलाओं को दिए जाएंगे बीच के, ठीक है। महाराष्ट्र सरकार ने कुछ और भी चीज़ों की घोषणाएं की हैं, जैसे सीएम अन्न छत्र योजना के तहत इन्होंने कहा है कि हर साल पांच सदस्यों वाले परिवारों को तीन मुफ्त में एलपीजी सिलेंडर भी देंगे, ठीक है, हर साल। ये लोग करते कुछ नहीं है, जब चुनाव आता है ऐसा ऐसा अनाउंसमेंट कर देते हैं अपनी सरकार दोबारा से सत्ता पाने के लिए या बचाने के लिए या सत्ता में आने के लिए कि मतलब अनबिलीवेबल लगता है। कोई ठकाठक रुपए देगा, कोई यहाँ पे कुछ देगा, कहीं कोई, सभी की ये बात है, ऐसा नहीं है। यहाँ पर देखो महाराष्ट्र में जो हो रहा है, यहाँ पर ये एनडीए के अलायंस हैं जो ये दावा कर रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले आपने देखा लोकसभा चुनाव में खटाखट खटाखट खूब बांटे जा रहे थे। तो ये सब जो फ्रीबीज हैं कहीं ना कहीं लास्ट में जाकर राजस्व घाटा घटाते हैं और उसके बाद फिर इन लोग को क्या करना होता है, सारा ठीकरा फोड़ देंगे आरबीआई पर या बैंकिंग कर्मचारियों पर आ, कि भाई तुम मैनेज करो या फिर तुम्हारे ऊपर है, तुम देखो जैसा होना होगा, हम तो अनाउंसमेंट कर दिए, राजस्व खाली कर दिए हैं। यहाँ पर सीएम अन्न छत्र योजना के तहत ये तीन मुफ्त सिलेंडर देंगे। लेक लड़की योजना जो है इन्होंने ऐसा ही कुछ शुरू किया था 2023-24 में। तो ये तीन योजनाएं एक ही वीडियो में एक ही आपको एक्सप्लेनेशन मिल रहा है, इसको याद कर लेना, कहीं से भी क्वेश्चन बन सकता है। एक और चौथा मध्य प्रदेश का भी मिल रहा है योजना। चलिए आगे महाराष्ट्र अब कब कब चर्चे में रहा इसको भी देखिए।
पहला संविधान पार्क अभी हाल ही में इसने पुनीत बालन ग्रुप के द्वारा भारतीय सेना का ये पहला था संविधान पार्क ये बनाया गया। हालांकि भारत का पहला संविधान पार्क ऑलरेडी जयपुर में, जयपुर में बन चुका है, राजस्थान में, लेकिन ध्यान रखना उसको द्रौपदी मुर्मू जी ने उसका उद्घाटन किया था। ध्यान रखना यहाँ पर भारतीय सेना का ये पहला संविधान पार्क है, ठीक है, इसके द्वारा बनाया गया। इसके अलावा एलएनजी संचालित बस लॉन्च किया गया भारत की पहली। इसके अलावा सरकारी गेस्ट हाउस बनाने वाला पहला भारतीय राज्य है जम्मू कश्मीर में। अहमदनगर का नाम बदलकर अहिल्यानगर कर दिया गया है। इसके अलावा भारत माता लिख करके पैंसठ हजार सात सौ चौबीस पौधों से लिख करके गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड इन्होंने बनाया था। प्रदीप महाजन को महाराष्ट्र भूषण 2024 और अशोक सराफ को महाराष्ट्र भूषण 2023 का अवार्ड भी मिला है। महाराष्ट्र अगर आप मैप में देखोगे तो यहाँ पर दिखेगा, ये देखो भारत का तीसरा सबसे बड़ा राज्य है। सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान, दूसरे पर है मध्य प्रदेश, तीसरा सबसे बड़ा राज्य है महाराष्ट्र और चौथे पर है उत्तर प्रदेश, ठीक है। लोनार झील यहाँ पर है, इसका रंग कभी-कभी गुलाबी हो जाता है, पिंक हो जाता है और इसीलिए इसे पिंक लेक भी कहा जाता है। कहा जाता है पचास हजार साल पहले उल्का पिंड के गिरने से ये झील बनी है। तो आपसे क्वेश्चंस कई तरीके से पूछा जा सकते हैं। निम्न में से कौन सी झील उल्का पिंड के गिरने से बनी है? निम्न में से कौन सी झील को गुलाबी झील कहा जाता है? निम्न में से किस झील में शैवालों के कारण रंग बदल जाता है? तो इस टाइप के क्वेश्चंस देखने को मिले हैं लोनार झील से, याद रखना इंपॉर्टेंट लेक है यहाँ की। तडोबा राष्ट्रीय उद्यान है, चंदोली राष्ट्रीय उद्यान है, भीमा शंकर वन्यजीव अभयारण्य है, लावली पोड़ा कोली ये यहाँ के प्रमुख लोक नृत्य हैं। भोरघाट थालघाट, भोरघाट थालघाट अम्बाघाट प्रमुख दर्रे हैं, ठीक है। चलिए, छत्तीस जिले, दो सौ अट्ठासी विधानसभा में सीटें, लोकसभा में अड़तालीस सीटें जाती हैं, दूसरी सबसे ज्यादा उन्नीस सीटें राज्यसभा में हैं, ठीक है। एकनाथ शिंदे शिवसेना पार्टी से यहाँ के सीएम और रमेश बैस जी यहाँ के गवर्नर। अगला एक और जरूरी बात, अगर आप ऐसे ही डिटेल कंटेंट विज्ञान में भी चाहते हो, साइंस में चाहते हो कि आप बेहतरीन तैयारी कर सको रेलवे की साइंस का, तो आप ये ई बुक ले सकते हो। इस नंबर पर आपको व्हाट्सएप करना है, इस ई बुक को आप अपना बना सकते हो। ग्यारह सौ प्लस क्वेश्चन है, डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ, थ्योरी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, प्रश्नोत्तर सब इसमें अवेलेबल है। इस नंबर पर आपको व्हाट्सएप करना है, क्यूआर कोड भेजा जाएगा। हिंदी वालों के लिए भी अलग से है ई बुक, इंग्लिश वालों के लिए अलग से ई बुक आ गई है, तो आप दोनों ही लैंग्वेज में जिसमें सुटेबल लगे ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन, बारहवां विश्व हिंदी सम्मान किसे प्रदान किया गया? तो बारहवां विश्व हिंदी सम्मान अवार्ड ये मिला है डॉक्टर उषा ठाकुर को। डॉक्टर उषा ठाकुर जानी, जानी मानी साहित्यकार हैं। एक्चुअली में अगर आपको याद हो तो फिजी के नांडी में, फिजी के नांडी में हुआ था नांडी में हुआ था 2023 में बारहवां बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन, उसमें ये अवार्ड दिया जाना था, लेकिन ये वहां पर उस टाइम पर अवेलेबल नहीं हो पाई थी किसी कारणवश, डॉक्टर उषा ठाकुर। तो इनको अभी नेपाल में भारत नेपाल साहित्य समारोह में बुला करके सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो हिंदी संवाद कार्यक्रम था एक भारत भारतीय दूतावास में नेपाल में, तो वहीं पर इनको बुला करके दिया गया अवार्ड। लेकिन दिया कब जाना था? बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन में दिया जाना था 2023 में जो हुआ था फिजी में। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी बनेगा क्वेश्चन। ये पुरस्कार भारतीय विदेश मंत्रालय देती है। कुछ और पुरस्कार जो पिछले दिनों में दिए गए, जैसे संजना ठाकुर के बारे में कल हम लोगों ने बात किया, कॉमनवेल्थ पुरस्कार पाई हैं। Vellayan Subbiah EY entrepreneur of the year, Krishna Prakash वार्षिक हिंदी भारती पुरस्कार, Virat Kohli ODI player of the year, Brihat Soma Scripps national spelling bee, major Radhika Sen UN military gender advocate और Jenny Erpenbeck most important Booker पुरस्कार पाए हैं ये। आर कुलकर्णी को प्रतिष्ठित सौ पुरस्कार मिला है। अगला, हाल ही में किसको नया विदेश सचिव नियुक्त किया गया है? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। भारत के नए विदेश सचिव ये अब बन गए हैं दोस्तों विक्रम मिस्री। विक्रम मिस्री आएंगे विनय मोहन क्वात्रा की जगह पर। विनय मोहन क्वात्रा अभी तक थे भारत के विदेश सचिव, अब इनकी जगह पर आएंगे विनय विक्रम मिस्री। विक्रम मिस्री के पास काफी अनुभव है, काफी एक्सपीरियंस है चाइना को लेकर के, और चाइना से रिलेशंस भी आगे देखो कैसे क्या होता है उसको मैनेज करने में इनकी अहम भूमिका रहेगी। विदेश मंत्री के बाद विदेश मंत्री को डायरेक्टली रिपोर्ट करने वाली जो पोस्ट होती है वो होती है विदेश सचिव की, बहुत ज्यादा पावरफुल सचिव। ठीक है, आप समझो कि एस जयशंकर पहले विदेश सचिव ही थे, तो फिलहाल विदेश सचिव अब होंगे विक्रम मिस्री। ये 1989 बैच के आईएफएस अधिकारी हैं, 35वें नंबर के विदेश सचिव बनने जा रहे हैं। अभी क्या है, अभी ये उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं, देख रहे हो, अभी ये डिप्टी एनएसए हैं, एनएसए अजीत डोभाल वाली पोस्ट, और डिप्टी एनएसए ये पर हैं, मतलब अपने आप में ऑलरेडी ये बड़े पावरफुल पोस्ट पर हैं। एक और दूसरी पोस्ट इनको दी जा रही है। कुछ प्रमुख और नियुक्तियां हुई हैं जो पिछले दिनों में, देखो भाई एक लाइक तो बनता है, इतने लोग देख रहे हो, एक लाइक जरूर वीडियो कर दो, क्योंकि आ, ये इतना ज़्यादा आपका रिवीजन कराया जा रहा है, भले से आपको बोरियत लगने लगी हो बीच बीच में ये जब बार बार आता है, लेकिन यहाँ से क्वेश्चन डायरेक्टली बनते हैं। ठीक है, चलिए, मार्क रूटे ये बन गए नाटो के अगले महासचिव, और एन एस राजा सुब्रमण्य अगले उप सेना प्रमुख होंगे। ओम बिरला जी अट्ठारहवीं लोकसभा के अध्यक्ष बने और प्रोटेम स्पीकर बने थे भर्तृहरि महताब। जेपी नड्डा राज्यसभा के सदन के नेता बने और प्रदीप सिंह खरोला ये एनटीए के नए महानिदेशक बने हैं। अतुल कुमार चौधरी ट्राई के नए सचिव बने हैं। सुरामा पाड़ी ओडिशा विधानसभा की अध्यक्ष बनी है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में टेस्ट क्रिकेट में सबसे तेज दोहरा शतक बनाने वाली महिला क्रिकेटर कौन बनी? तो ये बन गई दोस्तों शेफाली वर्मा, भारतीय महिला क्रिकेटर हैं और इन्होंने अभी साउथ अफ्रीका के खिलाफ एक सौ चौरानवे गेंदों में ही अपना डबल सेंचुरी कंप्लीट कर लिया है। ये दूसरी मात्र भारतीय महिला खिलाड़ी हैं टेस्ट क्रिकेट में दोहरा शतक लगाने वाली, डबल सेंचुरी लगाने वाली। और पहली कौन थी पता है? मिताली राज। मिताली राज का राज लगभग 22 सालों तक रहा क्रिकेट में, भारतीय क्रिकेट की कप्तान रही पूर्व। इन्होंने 2002 में दोस्तों लगाए थे डबल सेंचुरी, दूसरा शतक, लेकिन तब से आज भर में लगभग आप समझो 20 साल के आसपास हो गए कोई दूसरी महिला दोहरा शतक डबल सेंचुरी लगा पाई है भारत की। फिलहाल इन्होंने सबसे तेज बनाया है तो इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है एनाबेल सदरलैंड का, जो कि ऑस्ट्रेलिया की हैं। ये 248 गेंदों में गेंदों में अभी बनाई थी इसी साल, और एक सौ चौरानवे गेंदों में शेफाली वर्मा ने बनाया है, ठीक है, डबल सेंचुरी। अगला, हाल ही में निम्न में से किस बैंक ने सुमित नांगल को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? सुमित नांगल एक जाने माने दोस्तों टेनिस के खिलाड़ी हैं भारतीय, और भारत में इस समय भारत के खिलाड़ियों में नंबर वन चल रहे हैं। तो इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया है बैंक ऑफ बड़ौदा ने। बैंक ऑफ बड़ौदा को आ, का ये एंडोर्समेंट करेंगे, ये इसके ब्रांड एम्बेसडर होंगे, तो इनको प्रमोट करेंगे। सुमित नांगल जो हैं ये पेशेवर टेनिस खिलाड़ी हैं। ये ओवरऑल नंबर इकहत्तरवें रैंक, रैंक पर हैं, लेकिन भारत में नंबर एक पर चल रहे हैं अभी। अभी नवीनतम जल रैंकिंग जारी हुई है, उसकी बात बात कर रहा हूँ। बैंक ऑफ बड़ौदा की बात करें अगर, तो ये तीसरी सबसे बड़ी सरकारी बैंक है भारत की। टोटल बारह सरकारी बैंकें हैं, उनमें तीसरी सबसे बड़ी है बैंक ऑफ बड़ौदा। इसकी स्थापना 1908 में हुई थी, बड़ोदरा में हेडक्वार्टर है गुजरात में। इसके एमडी और सीईओ देवदत्त चंद हैं, याद रखना अभी कुछ ही महीनों पहले इनकी नियुक्ति हुई है। हाल ही में किसने 2024 का पेन प्रिंटर पुरस्कार जीता? देखिए अगेन एक important question, pen printer prize ये जीत गई हैं अरुंधति राय। अरुंधति राय आपको यहाँ पर दिख रही हैं, ये ऑलरेडी बुकर पुरस्कार जीत चुकी हैं। बुकर पुरस्कार जीतने वाली ये पहली महिला थी, उन्नीस सौ सत्तानवे में इन्होंने जीता था और अब इन्होंने पेन प्रिंटर पुरस्कार जीत लिया है। हालांकि अभी कुछ दिन पहले ही इनके ऊपर यूएपीए भी लगा हुआ है, ठीक है। तो ये जो अनलॉफुल एक्टिविटीज़ का इन पर चार्ज लगा है जम्मू कश्मीर को लेकर के, इन्होंने बयान दिया था कि जम्मू कश्मीर भारत का अंग नहीं है वगैरह 2010 में, और इसके लिए इनको इन पर केस भी हुआ है। फिलहाल इनको अभी पेन प्रिंटर पुरस्कार दिया गया है, आ, मतलब अनाउंस किया गया है, इनको दिया जाएगा अक्टूबर महीने में लंदन में, इंग्लैंड में बुला करके। बुकर पुरस्कार की ये विजेता होंगे, विजेता है पहले से। उन्नीस सौ सत्तानवे इनको the God of Small Things के लिए दिया गया था। इनकी कुछ और प्रमुख रचनाएं जैसे the Ministry of Utmost Happiness, Capitalism a Ghost Story और the Algebra of Infinity Infinity Justice, ये कुछ इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं, रचनाएं हैं।
अगला, 29 जून 2024 को किस महापुरुष की जयंती पर राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया गया? तो दोस्तों राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस हम लोग प्रत्येक वर्ष मनाते हैं प्रशांत चंद्र महालनोबिस जी की जयंती के अवसर पर। तो 29 जून का दिन जो है ये सांख्यिकी के जनक जो भारत में कहे जाते हैं, फादर ऑफ इंडियन स्टैटिस्टिक, उनकी जयंती पर ये मनाया जाता है, ठीक है। तो इस दिन दोस्तों सांख्यिकी को बढ़ावा देने के लिए, इसके प्रति अवेयरनेस फैलाने के लिए बताते ही हैं। अच्छा, जो पंचवर्षीय योजना चल रही थी ना, उसमें जो दूसरी वाली पंचवर्षीय योजना थी ये पीसी महालनोबिस जी के मॉडल पर ही थी। फिलहाल इस बार की थीम है using data for decision making. अच्छा, ये तो राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस है, अगर आपसे विश्व सांख्यिकी दिवस पूछा जाए तो आप बताना 20 अक्टूबर को मनाया जाता है संयुक्त राष्ट्र के द्वारा। लेकिन एक इसमें कैच है, ये प्रत्येक वर्ष नहीं मनाया जाता, ये 5 साल में एक बार मनाया जाता है विश्व सांख्यिकी दिवस, ठीक है। अगला, यहाँ पर कुछ और प्रमुख जो महापुरुष हैं उनकी जयंती पर स्थित दिवस हैं, और ये लिस्ट मैं आपको कई बार दिखा चुका हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर पीडीएफ से पढ़ लीजिएगा, इसको मैं पढ़ने वाला नहीं हूँ क्योंकि ऑलरेडी अभी क्वेश्चंस और हैं तो टाइम लंबा खींचेगा। ये देखिए, ईआईयू के 2024 वैश्विक जीवन क्षमता सूचकांक में कौन सा शहर शीर्ष पर है? तो ईआईयू के इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई वैश्विक जीवन क्षमता सूचकांक, इसमें टॉप पर शहर है वियना। वियना दोस्तों ऑस्ट्रिया की राजधानी है और लगातार ये तीसरी बार टॉप पर आई है। इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट ने ये ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स तैयार किया है। इसमें अगर वैसे तो इन्होंने दस दस अच्छे और दस दस बुरे शहरों को इसमें लिस्ट किया है। यहाँ पर मैं टॉप थ्री टॉप थ्री बता दे रहा हूँ। दुनिया में रहने के लिए टॉप थ्री सबसे अच्छे शहर जो हैं, ये वियना है इसमें टॉप पर, कोपनहेगन डेनमार्क सेकंड पर, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड थर्ड पर। और सबसे खराब शहर रहने के लिए काराकस वेनेजुएला, दूसरे पर कीव यूक्रेन है, आप देख रहे हो रसिया यूक्रेन में लगातार यहाँ पर वार हो रही है। पोर्ट मोरेस्बी पीएनजी की है, ठीक है ना। तो ये तीन देश सबसे खराब हैं। इसमें बहुत सारे पैमाने देखे गए, शिक्षा, स्वास्थ्य, संस्कृति, पर्यावरण, स्थिरता, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सब देख करके रिपोर्ट तैयार की गई। तो ये थे आज के टॉप 11 करंट अफेयर के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। साइंस की बुक अगर आपको लेना है तो इस नंबर पर व्हाट्सएप कीजिए, हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। इसके अलावा लास्ट डे के क्वेश्चंस की बात करें, कल मैंने पूछा था आपसे कि आईएसए की स्थापना किस देश ने की थी, तो भारत और फ्रांस ने मिलकर कॉप 21 में यह स्थापना की थी 2015 में, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लास्टिक कचरे से सड़क बनाने वाला पहला मिलिट्री स्टेशन नारंगी सैन्य स्टेशन है असम में। आज आपको क्या बताना है? आज आपको बताना है पर्यटन विभाग ने मंदिरों के संग्रहालय के लिए भूमि एक रुपए में राशि पर कितने वर्ष के लिए प्रदान किया है।
और वो भी किसको प्रदान किया है? यूपी गवर्नमेंट के पर्यटन विभाग ने दिया है। किस क्रिकेटर को हरियाणा हरिकेन या हरियाणा तूफान के नाम से जाना जाता है? हरियाणा हरिकेन करके पढ़ो आप, ज़्यादा सही रहेगा। तो किसे जाना जाता है आप बताइएगा कमेंट करके। दोनों क्वेश्चंस के बारे में जो भी पता हो डिटेल से डिटेल आंसर करने का प्रयास करना। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर भी दे दी जाएगी। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है और MJT education सर्च करके आप वहां पर ज्वाइन भी कर सकते हो। और क्विज और पीडीएफ दोनों प्राप्त के लिए आप MJT ऐप डाउनलोड कर सकते हो। MJT गूगल प्ले स्टोर पर लिखना मिल जाएगा। थैंक यू सो मच, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।